हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी मोदक और इसको मैंने किसी भी सांचे से नहीं बनाया, यानी विदाउट मोल्ड के बनाया है। इसे कैसे बनाया है इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा ताकि आपको पूरी रेसिपी समझ में आए। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि गणेश जी का ये प्रिय भोग है मोदक, जिसे पार्वती जी ने बड़े प्यार से गणेश जी के लिए बनाया था। तो आज मैं भी बनाने जा रही हूँ इस रेसिपी को। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। नमस्कार दोस्तों, शगुन मॉम्स किचन में आपका स्वागत है। मोदक बनाने के लिए सबसे पहले उसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। तो मैंने एक पैन को अच्छे से गर्म कर लिया, उसमें हमने 1.5 बड़े चम्मच डाल दिया घी। ये घी अच्छे से जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं ना, मैंने बारीक काट रखे थे, जैसे ये काजू है, ये बादाम है यानी कि आमंड है, और उसके बाद ये किशमिश को भी मैंने 2 हिस्सों में काट लिया था। तो इन सबको इसमें डाल देंगे और करीब 2-3 मिनट इसे अच्छे से हम लो फ्लेम पर ही भून लेंगे। तो क्या होगा ना, ये स्टफिंग में थोड़ा सा क्रंच मिलेगा क्योंकि ये थोड़ा फ्राई किया हुआ रहेगा तो टेस्ट तो अच्छा आएगा ही, साथ में थोड़ा सा क्रंची भी रहेगा। तो इस तरीके से मैंने काट लिया था बारीक बारीक और इसको अच्छे से हम भून लेंगे। करीब 2-3 मिनट भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे ग्रेटेड नारियल। तो ये देखिए करीब 2 मिनट हो चुका है, ये अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेटेड नारियल। तो मैंने एक छोटे साइज़ का नारियल लिया था और इसको मैंने अच्छे से छील करके ना इस तरीके से ग्रेट किया। आप बिना छीले भी डाल सकते हैं, बट मैंने उसका छिलका निकाल लिया ताकि ये थोड़ा सा ना सॉफ्ट होगा जब ये बनेगा तो। इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे, जब थोड़ा सा इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए ना तब तक भूनेंगे। तो ये देखिए करीब 2 मिनट भूनने के बाद इस तरीके से हो गया है। तो इसमें अब हम डाल देंगे इलायची पाउडर और इसके साथ हम और 2-3 मिनट भून लेंगे। तो क्या होगा ना, इसका मॉइस्चर बहुत हद तक कम हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे गुड़। तो इस तरीके से भून लेना है। तो ये देखिए इसका मॉइस्चर बहुत हद तक कम हो चुका है। तो इस वक्त हम इसमें डाल देंगे गुड़। तो गुड़ को भी मैंने ऐसे ग्रेट करके रखा है, ये 1 कप के करीब है, यानी वज़न से देखा जाए तो ये 200 ग्राम के करीब है। मैंने इसे ग्रेट किया था तो देखिए ये काफ़ी जम गया है, यानी कि ग्रेट करने के बाद ये एक दूसरे में काफ़ी चिपक गए हैं। तो इस तरीके से इसे डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके साथ में हमें तब तक भूनना है जब तक कि ये जो हमने जो गुड़ डाला ना ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए, यानी कि थोड़ा सा एक लड्डू बनने का थिकनेस में ना आ जाए, तब तक हमें इसे लो फ्लेम पर भूनना है। आप चाहें तो बीच बीच में फ्लेम को मीडियम भी कर सकते हैं। मैंने बीच बीच में फ्लेम को मीडियम भी किया था और लो पर भी करके मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। ये देखिए इस तरीके से मिक्स करते हुए ताकि चिपके नहीं। तो ये देखिए काफ़ी थिक हो चुका है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे क्योंकि ये काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है और थोड़ी देर ठंडा होने के बाद ये अच्छे से एकदम स्टिकी हो जाएगा। तो चलिए हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं।
तो अब हम फिर से इसको कढ़ाई को अच्छे से क्लीन करके ले लिए हैं उसी कढ़ाई को। तो अच्छे से गर्म हो गया कढ़ाई, तो हम इसमें डाल देंगे 1 गिलास पानी और पानी को अच्छे से हमें बॉईल करना है। जैसे ही पानी अच्छे से गर्म होने लगेगा तो उसमें हम डाल देंगे नमक। नमक मैंने आधा छोटा चम्मच डाला है और 1 बड़ा चम्मच मैंने डाला है घी। ये दो चीज़ ज़रूर डालिएगा, इससे क्या होगा आपका मोदक काफ़ी सॉफ्ट बनेगा और टेस्टी भी बनेगा। तो ये अच्छे से बॉयल हो जाएगा तब हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। तो इसे अच्छे से बॉयल कर लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से बॉयल हो चुका है। तो इसमें हम उसी ग्लास से माप करके हम चावल का आटा डालेंगे जिस ग्लास से माप करके हमने पानी डाला था। तो जितना पानी डाला था उतना ही मैंने इसमें चावल का आटा डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा फटाफट से मिक्स करेंगे, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप इसे थोड़ा सा स्लो भी मिक्स करते हैं तो। मैंने इसे थोड़ा सा फटाफट में मिक्स कर लिया है और गैस का फ्लेम अब हम ऑफ़ कर देंगे। और क्या करेंगे ना, इसको ढक करके रख देंगे 5 मिनट के लिए ताकि इसके अंदर एक स्टीम बन जाए। इससे क्या होगा, आपका मोदक जो होगा काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। तो 5 मिनट के लिए इस तरीके से ढक कर रख दीजिएगा। उसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए ठंडा हो चुका है थोड़ा सा, तो मैंने 5 मिनट के बाद इसे एक बड़े से प्लेट में निकाल लिया है। और अब हम इसको इस तरीके से हाथ से मसलते हुए, जैसे नॉर्मली हम रोटी के लिए आटा बनाते हैं ना, उस तरीके से इसका आटा लगा लेंगे। तो मैंने चावल के आटे की रोटी भी बताई है, आप चाहें तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए डो के फॉर्म में ये रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना चिकना हो चुका है। बहुत ही कम समय में बनकर ये रेडी हो गया। तो अब इसको हम साइड कर लेते हैं और हम ले लेते हैं अपना स्टफिंग जो हमने बना रखा था। तो ये देखिए ये कितना ड्राई हो चुका है। मैंने कहा था ना ठंडा होने के बाद ये काफ़ी हद तक जम जाता है। तो ये देखिए रेडी हो चुका है। तो हमने इसको साइड कर लिया है और ये ले लिया स्टफिंग। अब थोड़ा सा बॉल इस तरीके से निकालेंगे हम इसमें से एक पेड़े के जैसा, और इसको हम हाथ से इस तरीके से प्लेट की तरफ बना लेंगे, जैसे पूड़ी वगैरह बनाते हैं ना उस तरीके से हाथ से। आप चाहें तो इसे बेल करके भी बना सकते हैं। मैंने बेलन का यूज़ नहीं किया, मैंने हाथों से इसको इस तरीके से कर लिया है। और अब हमारे पास कोई मोल्ड तो है नहीं कि हम मोदक बनाएंगे, तो हमने इस तरीके से हाथों से इसका प्लेट बनाया। ये देखिए इस तरीके से पकड़ करके, मैं इस तरीके से पकड़ पकड़ करके मैंने सारा प्लेट बना लिया है। ये देखिए, और एक गोल सा एक बाउल जैसा बन चुका है। ये डिज़ाइन कितना अच्छा लग रहा है। तो इसमें अब हम डाल देंगे एक तरीके से, इस तरीके से लड्डू बना लेंगे नारियल का और हम इसमें डाल देंगे। और इसको अच्छे से इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे, जैसे मोदक का शेप होता है ना वो शेप हम इसमें दे देंगे। आप अपने तरीके से आप इसको बना सकते हैं। मैंने इस तरीके से हाथों से इसे अच्छे से ऊंचा करते हुए इस तरीके से बना लिया, मोदक का शेप दे दिया है। तो ये देखिए बहुत ही कम समय में बनकर ये तैयार हो चुका है। कितना सुंदर लग रहा है ना। तो इसी तरीके से बाकी का भी बनाना है। मैं आपको एक और बनाकर दिखा दे रही हूँ ताकि आपको समझ में आए कि मैंने इसे कैसे बनाया। ये देखिए इस तरीके से, और ये बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो गया था। तो अब हम इसमें डालेंगे ये मोदक का जो हमने स्टफिंग रखा ना, इसमें से हम थोड़ा सा लेंगे और इस तरीके से डाल देंगे। और अब हम इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, और नीचे की तरफ आपको हाथ को हल्का रखना है। नीचे के जो आपने पेटल्स बनाए ना उसको आपको ध्यान रखना है कि बिगड़े नहीं, तो उसको हल्के हाथों से ही रखना है, टच करना है। आपको ऊपर की तरफ ज़्यादा प्रेस करना है ताकि ये देखिए ये शेप अच्छे से निकल कर आए। तो ये देखिए मोदक का शेप बन गया ना।
बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो मैंने इसी तरीके से बाकी का भी बना लिया, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो मैंने वीडियो को स्किप कर दिया क्योंकि काफ़ी लंबा हो जा रहा था वीडियो। तो मेरी बेटी ने आके कहा मम्मा प्लेन वाला बनाओ, एकदम सिंपल सा। तो मैंने ये कुछ सिंपल सा मोदक बना लिया है। ये देखिए ये प्लेन वाला है, मैंने एक आपको दिखा दिया एकदम सिंपल सा। उसने कहा मम्मा प्लेन वाला बनाना, तो मैंने प्लेन भी बना लिया है और आप लोगों को डिज़ाइन भी दिखा दिया है। तो चलिए इन सबको अब स्टीम कर लेते हैं। तो स्टीम करने के लिए हमने एक भगोने में पानी ले लिया, इसे अच्छे से बॉयल होने के लिए रख दिया है। और ये जो है ना जाली वाली थाली होती है, ये बहुत इजीली मिल जाती है। अगर आपके पास इडली मेकर है तो आप उससे भी कर सकते हैं। उसमें थोड़ा सा घी लगा के मैंने ग्रीस कर लिया है ताकि मोदक नीचे से चिपके ना। और इसके ऊपर हमने इस तरीके से रख दिया है। तो जब ये अच्छे से बॉयल हो जाएगा ना तब हम इसके ऊपर मोदक डालेंगे। तो पानी अच्छे से बॉयल हो चुका था तब मैंने मोदक को अच्छे से सजा दिया है और इसको एक ऊपर से प्लेट लगाकर कवर करके रख देंगे ताकि मोदक हमारे अच्छे से स्टीम हो जाए। हमें इसे रखना है 12 मिनट के लिए। 12 मिनट हो चुके हैं। अब इसको दिखाती हूँ मैं आपको ये किस तरीके से पका है। तो आपको बहुत ही आसानी से निकलना है। तो अब आपको कैसे समझ में आएगा पक गया, क्योंकि 12 मिनट के बाद मोदक डेफिनेटली पक जाएंगे। और नहीं तो देखिए आपको थोड़े से ट्रांसपेरेंट दिख रहे हैं मोदक, that means ये पक चुके हैं। तो ये हो चुका है, इसको मैंने निकाल लिया है। तो इस तरीके से चम्मच की सहायता से मैंने सारे मोदक निकाल लिए हैं। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए सब बहुत ही परफेक्ट पके हैं, एकदम एकदम परफेक्ट, एकदम सॉफ्ट से लग रहे थे। तो इनके ऊपर थोड़ा सा घी डाल देंगे गार्निशिंग के लिए और टेस्ट के लिए भी, क्योंकि घी डालने से टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। और ये थोड़े से रोज़ पेटल्स है मेरे पास, तो मैंने इसे सजा दिया है। ये काफ़ी सुंदर लग रहा था। तो अब ये मोदक रेडी है गणेश भगवान को भोग लगाने के लिए। तो इस तरीके से बनाइए और गणेश भगवान को भोग लगाइए।